आप लोग सभी अच्छे हैं और अपने अपने कामों में खुब अच्छी ताह से बीजी हैं वीडियो को स्टाट करते हैं यह प्यारी सी खिली ही पैंटर सा प्लांट के साथ देखिए फ्रेंट्स यह समाल में फ्लावरिंग करने वाला प्लांट है लेकिन इने इसके थोरी ब चुटी-चुटी कल्विया भी इसमें आयो ही है फ्रेंट्स में बहुत सरे गमलों के मिटी में इस तरह से छोटे-छोटे चिटिया रहने लगी हैं एक गमले से दिसरी गमले तक यह सभी चिटिया विजिट कर रहे हैं देखिए फैंड्स कमलों के मिटी में जब चिटिया रहने लगती हैं तो फ्रेंड्स बोदों की ग्रोथ इतनी ज्यादा अच्छी नहीं होती है तो फ्रेंड्स इससे किस तरह से छुटकरा पाए मैंने इनसे छुटकरा पाने के लिए फ्रेंड्स फ्रेंड्स यहां मैंने नीम उइल का यूज करने वाली हूँ देखिए फ्रेंड्स यह हैं 100 ml का नीम उइल है और यह मुझे मिला है 130 रुपीज में यह आप लोग हाथ की दुकानों में या फिर आयूबेडिक दुकानों में नहीं तो नार्साय से भी आप लोग इसको पा सकते हैं इसको किस तरह से यूज करेंगे वह मैं आपको बताने वाली हूँ फ्रेंड्स यहां मैंने फ्रेंड्स में 20 लिटर पानी लिया हैं अब और यहां फ्रेंड्स देखिया गुंगुना एक लिटर पानी है उसमें में पानी में यहां पर 20 ml नीम ओल यूज़ करने वाली हूं पहले फ्रेंड्स इस गुंगुने पानी में इसको में यहां मिक्स करेंगी जिससे की यह ओयल अच्छी तरह से डिवल्ड हो जाए अब मैं इसको इस बॉकट में मिक्स करेंगी अब सभी पोधों में उसकी मेल स्टेम से थोड़ी दूरी से सभी प्लांट में मैं इसको दे दूंगी इस तरह से फ्रेंड्स की स्मेल से फ्रेंड्स जितनी भी चीटिया है यह सभी भाग जाएंगे और एक बात फ्रेंड्स यह देखिए यह मेरे गिल्दावरी का प्लांट है इसमें देखिए स्पाइडर माइट का अटेक हा है यह देखिए फ्रेंड्स इसमें भी आप इसी तरह से स्प्रे बोटल में यह मॉल्ट जाल कर स्प्रे बोटल में डाल कर इस तरह से आपने का प्लांट में स्प्रे कर सकते हैं यह बहुत अच्छा एका इंसक्टिसाइड और वेस्टिसाइड है देखिए फ्रेंड्स इस तरह से बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलागा आप लोग को तो फ्रेंड्स आज का वीडियो बस इतना ही वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट किजिएगा अच्छा लगा तो लाइक शेयर और मेरे चलन में आप लोग नए है तो प्लिस चैनल को सास्काइब भी किजिएगा साथी बेल आइकन को प्रेस करना मत भुलिएगा जिसे की मेर आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोग को पहले मिल जाए ओके फ्रेंड्स बाई